दिनों को एडवेंट सीजन के नाम से भी पुकारा जाता है। बताना चाहता हूं कि एडवेंट लफ्ज़ जो है ये बेसिकली लातीनी ज़बान का लफ्ज़ है और ये एडवेंटस लफ्ज़ से निकला हुआ है, जिसका मतलब है आमद, जिसका मतलब है आना, जिसका मतलब है ज़ाहिर होना। सो मेरे अज़ीज़ो, जब हम कदीम ज़माना का मुतालिया करते हैं तो 380 यानी कि पहली ईस्वी में आमद के अयाम जो हैं इनको सेलिब्रेट करना दीन मसीहत में शुरू किया गया। इन अयाम को मनाने का, सेलिब्रेट करने का जो मकसद है वो यस्सु अल-मसीह की आमद यानी वलादत के लिए अपने आप को तैयार करना है। मेरे अज़ीज़ो, कदीम ज़माना में आमद के दिन सात हफ्तों पर मुश्तमिल थे और उसके बाद पांच हफ्तों का दौरानिया मुकर्रर कर दिया गया। बताना चाहता हूं कि इसका मकसद और पर्पस था कि थोड़े अरसे में ज्यादा अपनी जिस्मानी और रूहानी जिंदगी पर गौर व खौज करके यस्सु अल-मसीह को अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल करने की तैयारी की जाए। मेरे अज़ीज़ो, आमद के अयाम बेहतरीन अयाम हैं जिनमें हम अपनी शख्सी तब्दीली का तजर्बा हासिल कर सकते हैं। यस्सु अल-मसीह को अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल करें। यस्सु अल-मसीह को रूहानी और जिस्मानी जोश व खरोश के साथ और बड़ी अकीदत के साथ अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल करने की ज़रूरत है और इन अयाम में अपने आप को तैयार करने की ज़रूरत है। जब हम मौजूदा दौर का मुतालिया करते हैं तो आमद के अयाम घरों की सजावट के लिए और मुख्तलिफ किस्म की तकरीबात और मजहबी प्रोग्रामों पर ही मुश्तमिल होकर रह गए हैं। लेकिन मेरे अज़ीज़ो, मैं आज आपको इनकरेज करना चाहता हूँ, आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूँ। इस क्रिसमस के ख़ास और मुक़द्दस मौका पर, ईद वलादत अल-मसीह के मुबारक मौका पर, ये आमद के अयाम जो हैं ये हर फ़र्द बशर को दावत देते हैं कि हम यस्सु अल-मसीह को अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल करें, अपनी पुरानी इंसानियत को उसके कामों समेत उतार दें।